आप सभी का बहुत बहुत welcome है हमारे YouTube channel Om graphics में। तो फ्रेंड्स, आज के इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं प्री वेडिंग जो फोटोग्राफ होता है उसका हम एडिटिंग किस तरीके से कर सकते हैं। तो हमारे डिस्प्ले पे आपको एक फ़ोटो दिख रहा होगा, कुछ इस तरीके का ये फ़ोटो है। हम जूम करके आपको दिखाते हैं। ये एक फ़ोटो है मेरे पास, दूसरा फ़ोटो मेरे पास ये है, और ये दोनों फ़ोटो को मिक्स करके हम एक डबल एक्सपोजर इमेज क्रिएट किए हैं कुछ इस तरीके का। तो दो फोटो मेरे पास था इस तरीके का, और जब हम इसे एडिट किए हैं तो कुछ इस तरीके का ये एडिट हुआ। तो इस तरीके का अगर आपको फोटो एडिटिंग सीखना है तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें, और हमारे चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग से रिलेटेड कुछ भी जानकारी लेना है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल हम आपके सामने जरूर लेके आएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे पास दो फोटो है, एक फ़ोटो ये है और एक फ़ोटो ये है। अब ये दोनों को हम एडिट करते हैं, किस तरीके से किया जाता है वीडियो को ध्यान से देखें। और ये मेरे पास photoshop 2022 है। अगर आपके पास ओल्ड वर्जन का कोई भी photoshop है तो उसके बारे में भी हम इस वीडियो में बताएंगे, आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए इस वीडियो को। सबसे पहला जो काम है, इसका आप एक कटआउट बना लीजिए, इसका सिलेक्शन बना के आप इसका एक कटआउट बना लीजिए। कट आउट परफेक्ट नहीं होना चाहिए, ये, ये नहीं हम बता रहे हैं कि पूरा परफेक्ट इसका कटिंग कीजिए, आप रफली इसका कटिंग कर लीजिए। कटिंग किस तरीके से किया जाता है, अगर आप ओल्ड वर्जन का कोई भी photoshop यूज कर रहे हैं तो आप पेन टूल से कर लीजिए, क्विक सिलेक्शन से कर लीजिए, इससे कर लीजिए, दोनों से आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप photoshop का लेटेस्ट वर्जन यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको जब सेलेक्ट में जाइएगा तो यहाँ पे आपको एक सब्जेक्ट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा इसका सिलेक्शन हो जाएगा। इसमें थोड़ा सा टाइम लेता है, उसके बाद ये सिलेक्शन हो जाएगा। आप देख सकते हैं इसका सिलेक्शन हो गया। उसके बाद क्या करना है, इसका एक कॉपी बना लेना है कंट्रोल जे प्रेस करके। ये सब जो अभी बता रहे हैं आप किसी भी photoshop में कर सकते हैं, सिर्फ सिलेक्शन वाला जो प्रक्रिया हमने बताया था वो सारे photoshop में नहीं है। तो इसका हमने एक कॉपी बना लिया। कॉपी यहाँ से आप देख सकते हैं इसका एक पीएनजी बन गया। हम बैकग्राउंड को बंद करके दिखाते हैं तो इस तरीके का ये कटआउट हो गया। अब देखिए इसका कटआउट तो हो गया। अब क्या करना है, ये फोटो को हमें ड्रैग एंड ड्रॉप करके वहाँ लेके जाना है उस, उस फोटो पे। तो यहाँ से पकड़ेंगे और इस फोटो पे लाके छोड़ देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फोटो मेरे पास आ गया। अब करना क्या है, इसे आप इस फोटो को जो कटआउट बनाए थे, कटआउट को आपको ऊपर लेके जाना है और ये फोटो को नीचे लेके आना है। यहाँ पे ले आना है इस तरीके से। अब देखिए, अब चाहें तो इसमें आप मास्क क्रिएट करके आप इसे इरेज कर सकते हैं या फिर इरेजर टूल से भी कर सकते हैं। हम दोनों तरीका आपको बताते हैं। यहाँ से अल्ट प्रेस करके इस पे जब क्लिक कीजिएगा तो ये फोटो क्या हुआ, उसके अंदर चला गया। अब इसे धीरे-धीरे बाहर लाना है। बाहर लाने का तरीका ये होता है कि आप ब्रश टूल का यूज कर लीजिए।
और ब्रश का यूज कीजिएगा, ऊपर में आप वाइट रखिएगा, नीचे में ब्लैक हो जाएगा। और इसका ओपासिटी और फ्लो को आप हंड्रेड हंड्रेड रखें। हंड्रेड हंड्रेड होने के बाद क्या करना है कि इसका कोई ब्रश ले लेना है, सॉफ्ट ब्रश। जैसे कि आप यहाँ से इस तरीके से ब्रश ले लेना है, सॉफ्ट ब्रश। आप इस तरीके से जब इरेज कीजिएगा तो ये देखिए यहाँ पे दिखने लगेगा। तो एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका हम आपको बता देते हैं। दूसरा तरीका क्या है कि यहाँ से आप ब्रश टूल को, सॉरी इरेजर टूल को ले लीजिए और इसे आप क्या कीजिए, इस तरीके से थोड़ा थोड़ा इस तरीके से आप इरेज कर दीजिए चारों साइड से। तो एक इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, तो ये भी परफेक्ट ही हो जाता है। अब देखिए यहाँ पे जो ये बाउंड्री आपको दिख रहा है, अगर इसको हम थोड़ा सा रिमूव कर देंगे तो फोटो और अच्छा लगेगा। तो इसको कैसे करेंगे, आप क्लोन टूल का सहारा ले सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लोन टूल है। क्लोन टूल यहाँ से लिए और यहाँ से आप सैंपल कीजिएगा अल्ट प्रेस करके, और इस तरीके से जब यहाँ पे चलाइएगा तो अभी क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि हम मेरा गलती से यहाँ पे सेलेक्ट है, हमें बैकग्राउंड पे सेलेक्ट करके करना है। तो यहाँ से हमने बैकग्राउंड पे लिया, अब यहाँ से अल्ट प्रेस करेंगे, अब देखिए इस तरीके से ये मिट गया। अब ऊपर वाला आपको यहाँ पे पार्ट्स दे सकते हैं या फिर जो यहाँ पे पानी है इसका पार्ट्स, तो यहाँ से अल्ट प्रेस करेंगे, यहाँ पे इस तरीके से हम दे सकते हैं इसको। तो ये थोड़ा सा जब बाउंड्री जो था उसको हटा दिए तो थोड़ा सा और ये ठीक लगने लगा। थोड़ा सा और इसमें आप मेहनत कर सकते हैं, क्लोन, क्लोन में थोड़ा सा इसका आ, कम कर लीजिए और इस तरीके से आप इसे यहाँ पे हटा सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये हट गया, यहाँ पे भी आप हटा सकते हैं। तो ये क्या लग रहा है कि यहाँ पे बाउंड्री था तो थोड़ा अजीब लग रहा था। अब देखिए इसको क्या करना है, पानी जो यहाँ पे आपको दिख रहा है, जो नदी का पानी है, इसको अगर हम थोड़ा सा ब्लू कर देते हैं तो और बेहतर होता। लेकिन इसे ब्लू करें तो कैसे करें, करना क्या है, आपको यहाँ से एक सॉलिड कलर ले लेना है ब्लू कलर का। इस तरीके से आप ब्लू कलर का एक सॉलिड कलर ले लीजिए। सॉलिड कलर हमने ले लिया। सॉलिड कलर लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे रेस्टर साइज लेयर का एक ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ से आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद फिर से आप इरेजर टूल को लीजिए और इस तरीके से इसे इरेज करते नीचे आ जाइए। फिर से देख लीजिए, यहाँ से आपको रेस्टर साइज कर लेना है, उसके बाद इरेजर टूल लेना है और इस तरीके से आप इरेज करते करते आप धीरे धीरे नीचे की ओर आ जाइए। अब यहाँ पे लाके इसको छोड़ देना है। यहाँ पे इस तरीके से हमने इरेज करना है और यहाँ पे छोड़ देना है। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, इसका ब्लेंडिंग मोड को चेंज करके आप सॉफ्ट लाइट पे आ जाइए। सॉफ्ट लाइट या यहाँ पे देखिए सॉफ्ट लाइट किए तो जो मेरा नीचे का नदी का जो पानी था वो थोड़ा सा ब्लू हो गया। अब देखिए इसे को क्या करेंगे, कंट्रोल टी पकड़ के थोड़ा सा इसे ऊपर लेके जाएंगे तो ये देखिए परफेक्ट लग रहा है ये।
अब ये जो फोटो है मेरा कपल का, यहाँ पे इस पे क्या करना है आपको, इसका भी ब्लेंडिंग मोड को चेंज करके लुमिनोसिटी कर लीजिए। अब जैसे ही लुमिनोसिटी कीजिएगा आप देख सकते हैं ये फोटो बनके मेरा तैयार हो गया। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं, किसी भी photoshop में ये आप कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि हम photoshop 2022 में कर रहे हैं और आप कर रहे हैं सी एस थ्री में, तो नहीं होगा। सारे फोटो में ये फैसिलिटी है, आप कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे तो ये हो गया। अब इसका जो हमने कटआउट बनाया था, अब यहाँ पे आपका कटआउट का हम जो बात करते हैं कि रफली कटआउट बनाए थे, तो इसके नीचे भी मेरा फोटो लगा हुआ है, इसलिए है कि हेयर मेरा उतना पता नहीं चलेगा। इसीलिए हमने बता, बना, बताया था कि आप रफली कर सकते हैं कटआउट इसका। जैसे अभी हम यहाँ पे निकालेंगे तो ये लगेगा कि कटिंग मेरा ठीक से नहीं है, लेकिन जब यहाँ पे ये आ जाएगा तब ये लगेगा कि परफेक्ट है, क्योंकि इसमें बैकग्राउंड का भी फोटो था और जो हमने कटआउट लगाया था वो भी फोटो यहाँ पे अवेलेबल था, तब ये फोटो आपको गड़बड़ नहीं लगेगा। अब इसको हम लेके चलते हैं कैमरा रॉ फिल्टर में। कैमरा रॉ फिल्टर में जाने के पहले आपको क्या करना है, सारे लेयर को मर्ज करके एक सेपरेट लेयर बना लेना है। तो सारे लेयर को मर्ज कैसे करें, alt control shift plus E press कीजिएगा तो यहाँ पे एक सेपरेट लेयर मेरा बन के आ जाएगा। तो इसका हमने लेयर को मर्ज कर लिया है। अब हम लेके चलते हैं आपको कैमरा रॉ फिल्टर में। यहाँ पे फिल्टर पे जाइएगा और यहाँ पे आपको कैमरा रॉ फिल्टर मिल जाएगा। यहाँ पे कैमरा रॉ फिल्टर जैसे ही ओपन होगा तो कुछ इस तरीके का ये यहाँ पे आपको दिखाई देगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको बेसिक को ओपन कर लेना है और बेसिक को ओपन कीजिएगा और यहाँ पे टेम्परेचर सबसे पहले है, उसको आप इधर पीला के तरफ इसको प्लस कीजिएगा तो एक अलग इफेक्ट आपको दिखाई देने लगेगा। यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा आपको लग रहा होगा कि कितना कलर चेंज हो गया है इसका। अब यहाँ पे है तो इसको आप थोड़ा सा इधर छेड़िएगा तो आप देख सकते हैं इस तरीके का एक कलर आपको देखने को मिल जाएगा। इधर लेके जाइएगा तो यहाँ पे एक, एक थोड़ा सा और कलर, थोड़ा से सिनेमैटिक्स तरीके का ये कलर आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ से शैडो है तो शैडो को आप थोड़ा सा यहाँ कम कर लीजिए, थोड़ा ब्लैक ही हो जाएगा तो और अच्छा लगेगा। हाईलाइट आप देख सकते हैं, हाईलाइट थोड़ा सा देख लीजिए, ब्लैक है, ब्लैक को हम थोड़ा सा कम कर लेंगे। यहाँ टेक्सचर है, टेक्सचर को माइनस की तरफ लेके जाएंगे। वाइब्रेंस है तो वाइब्रेंस को आप घटा बढ़ा के देख सकते हैं कि किस तरीके का ये इफेक्ट हमको चाहिए, तो आप अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग आप इसमें कलर छेड़ सकते हैं। तो पहले से कितना अंतर हुआ ये फ़ोटो आप देख सकते हैं। पहले मेरा फ़ोटो ऐसा था और अभी रिजल्ट ओपन हो गया इस तरीके का। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप किसी भी photoshop में काम कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हमने अभी बताया था photoshop 2022 में, आप photoshop cs3 में भी कर सकते हैं, photoshop 7.0 में भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा तरीका इसका अलग होगा। तो ये फ्रेंड्स आपको ट्यूटोरियल कैसा लगा कमेंट करके आप ज़रूर बताएं, और हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग से रिलेटेड कुछ भी सीखना है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल हम आपके सामने जरूर लेके आएंगे। तो फ्रेंड्स आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।